आज मैं आपके साथ एकदम नई तरह की मिठाई की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और इसे बनाने के लिए ना हमें काजू चाहिए, ना दूध चाहिए, ना कोई कंडेंस मिल्क और ना मावा। बहुत ही झटपट, बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी है और इसे मैंने बनाया है मैदे से। तो मैदे की समझ कर आप ये मत सोचना कि ये मिठाई में टेस्ट नहीं होगा। बहुत ही लाजवाब ये मिठाई बनने वाली है और कोई यकीन भी नहीं करेगा कि हमने इसे कैसे बनाया है। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए गैस चालू कर कर गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। अब इसके अंदर डाल देते हैं आधा कप देसी घी। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे मैदा, क्योंकि ये जो मिठाई है ना हम मैदे से बना रहे हैं। तो मैदा मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ कप। अब मैदे को हम यहाँ पर भूनेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे, मैदे का कलर चेंज नहीं करना है। बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर चलाते हुए मैदे को भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक जो मैदे का कच्चापन है ख़त्म नहीं हो जाता। तो बहुत ही कम सामान से हम इस मिठाई को बना रहे हैं, यानी जो घर पर रखी हुई बेसिक चीज़ें होती है ना, बस उससे ही ये मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। लेकिन कोई यकीन भी नहीं करेगा कि हमने इसमें मावा नहीं डाला है या फिर दूध नहीं डाला है। बहुत ही टेस्टी ये मिठाई बनने वाली है। तो अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये बढ़िया से गर्म हो चुका है और थोड़ा सा ये ढीला भी हो चुका है। लेकिन मैं क्या करती हूँ, इसमें एक छोटी चम्मच देसी घी और डाल देती हूँ ताकि जो हमारी बुनाई है ना यहाँ पर बढ़िया से हो जाए और फटाफट हम इसे भून सकें। ये देखिए, वैसे आप इसमें चाहें तो आधा कप से पौन कप देसी घी का यूज़ कर सकते हो अगर आप इसे फटाफट भुनना चाहते हो तो। तो पहले आधा कप डालिए और अगर आपको और भी ज़रूरत हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा घी और डाल सकते हो। तो बस इसे भूनने के लिए इस बात का ही ध्यान रखें कि बिल्कुल लो फ्लेम पे ही इसे भूनें, मीडियम या हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं भूनना है, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। और जो गैस चूल्हे का जो सबसे छोटा बर्नौल होता है ना, उसी पे आप इस कढ़ाई को रखें ताकि हम इसे बढ़िया से भून सकें। तो जैसे जैसे इसकी भुनाई होने लगेगी ये थोड़ा हल्का भी लगने लगेगा और साथ ही इसमें से घी भी अलग होने लगेगा और साथ ही मैदे में आपको थोड़ी सी जाली या फिर थोड़ा सा झाग भी दिखने लगेगा। तब समझिए परफेक्ट तरीके से मैदा भून चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ऑफ करने के बाद भी हम इसे कुछ देर इसी तरह से चलाते रहेंगे। कढ़ाई काफ़ी गर्म है ना, तो नीचे चिपक सकता है। चलिए कढ़ाई को रख देते हैं साइड में और इसी गैस के ऊपर मैं रख रही हूँ दूसरा पैन और इसके अंदर हम डालेंगे चीनी। तो चीनी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ सवा कप, यानी एक कप और एक चौथाई कप चीनी मैंने यहाँ पर डाली है। इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो पानी हमें यहाँ पर डालना होगा आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा मानकर चलिए, यानी जितनी चीनी है उसका आधा हम यहाँ पर पानी डाल देते हैं। और अब हम इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे ताकि जो चीनी है ना पानी में बढ़िया से घुल जाए। तो जैसा कि फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर सवा कप चीनी का यूज़ किया है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो आप यहाँ पर बरोबर भी चीनी ले सकते हो, यानी डेढ़ कप मैदे के लिए आप यहाँ पर डेढ़ कप चीनी का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, चीनी पानी में बढ़िया से मेल्ट हो चुकी है। कुछ देर हम इसे और पका लेते हैं।
तो हमें यहाँ पर जो इसकी चाशनी है ना, एक तार के बनाकर तैयार करना है। तो जब कुछ देर इसमें बढ़िया से बॉयल आ जाए, इसके बाद आप चेक कर लीजिए कि यहाँ पर तार बन रहा है या नहीं। तो चेक करते समय गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए ताकि चा, चाशनी जो है एकदम से कड़क नहीं हो जाए। आप देख सकते हो यहाँ पर बढ़िया से तार बन रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अभी हम क्या करते हैं, गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और जो अभी मैदे वाली कढ़ाई है ना वो इसी गैस पे रख देते हैं। लेकिन गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ है, इस बात का ध्यान रखें, गैस चालू नहीं है। और इस चाशनी को हम डाल देते हैं इस मैदे में। चाशनी को मैदे में हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो लगातार इस तरह से चलाते हुए मिक्स कीजिए ताकि मैदे में कोई भी लम्स हो वो निकल जाए और चाशनी जो है मैदे में बढ़िया से लग जाए। तो जैसा कि फ्रेंड्स हम यहाँ पर दूध, मावा या फिर काजू वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इस मिठाई के टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर में डाल रही हूँ आधा कप। तो कोई सा भी ब्रांड का मिल्क पाउडर आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और मिल्क पाउडर डालने के बाद भी हम इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे ताकि जो मिल, मिल्क पाउडर के भी लम्स होंगे ना वो ख़त्म हो जाएंगे। गैस अभी भी बंद है, गैस मैंने अभी चालू नहीं किया है। तो अगर गैस चालू कर कर आप ये काम करोगे ना तो ये जो मिठाई है ना बहुत ज़्यादा हार्ड बनेगी। इसलिए गैस बंद कर कर पहले आप सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लीजिए ताकि इसमें जितने भी लम्स हो वो ख़त्म हो जाएँ। चलिए अभी हम क्या करते हैं, इसके फ्लेवर को बढ़ाने के लिए हम डाल देते हैं यहाँ पर इलायची पाउडर। आप कोई सा भी एसेंस वगैरह का भी यूज़ कर सकते हो, जैसे रोज़ एसेंस हो गया या फिर केवड़ा एसेंस हो गया। इसे भी हम यहाँ पर बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम यहाँ पर गैस चालू करेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट के लिए ही हम इसे पकाएंगे। तो बहुत ज़्यादा इसे बिल्कुल भी नहीं पकाएं, नहीं तो आप इसे शेप नहीं दे पाओगे, ये टूटने लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, लगातार चलाते हुए ही मैं इसे पका रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अब बिल्कुल परफेक्ट है। एक बार आप इसे इस तरह से स्पैचुला से गिरा कर देखिए, अगर ये टूट कर गिर रहा है तो समझ जाइए कि बिल्कुल बरोबर है ये शेप देने के लिए, क्योंकि थोड़ा ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और टाइट होगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसे निकाल लेते हैं किसी बर्तन में। तो पहले से ही आप थाली को थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लीजिए ताकि थाली के ऊपर ये चिपके नहीं। तो इस तरह से जब आप इसे बनाओगे ना तो आपको मावे वाली ही फीलिंग आएगी कि हम यहाँ पर कोई मावे की मिठाई ही बना रहे हैं। ये देखिए ऐसा ही लग रहा है ना कि हमने यहाँ पर मावे की भुनाई की है। तो सारे मिश्रण को थाली में निकालने के बाद हम इसे स्पैचुला से इसी तरह से कुछ देर के लिए अलट पलट कर लेंगे ताकि थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए और इसमें एक बढ़िया से लोच भी आ जाए। तो अगर आप इसे इसी तरह से थाली में छोड़ दोगे तो इसके ऊपर जो है चाशनी की परत बनने लगेगी और फिर आप इसे शेप अच्छे से नहीं दे पाओगे। तो बस इसी तरह से कुछ देर के लिए चला लीजिए और जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा होता है, यानी हाथों से थोड़ा सा छूने लायक हो जाता है, इसके बाद हम इसे शेप देंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ना, पहले से ही थोड़ा सा और टाइट हो गया है। तो अब ये शेप देने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो अपने हाथों को भी हम थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लेते हैं ताकि हाथों पर ये चिपके नहीं। और अब हम इसे शेप देंगे।
तो वैसे तो फ्रेंड्स आप चाहें तो इसके पेड़े भी बना सकते हो या फिर इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हो। तो अगर इसकी बर्फ़ी की रेसिपी देखना चाहते हो तो ऑलरेडी मैं अपने चैनल पर पहले ही डाल चुकी हूँ। तो Maide ki barfi की जो प्रोसेस है ना वो थोड़ी सी इससे अलग है, यानी उसकी जो चाशनी है थोड़ी अलग होती है। आप चाहें तो वो रेसिपी भी देख सकते हो, वो बर्फ़ी भी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इसे शेप दे दिया है, यानी मैंने अभी इसका थोड़ा सा पतला और एक बड़ा रोल बनाकर तैयार कर लिया है। तो ये जो काम है ना फ्रेंड्स, आपको बहुत ही फटाफट करना पड़ेगा। अगर आपके घर में और कोई हो तो आप उसकी भी हेल्प ले सकते हो, क्योंकि जो हमने मिक्स तैयार किया है ना, ठंडा होने के बाद ये थोड़ा हार्ड होने लगेगा और आप इसे शेप नहीं दे पाएंगे। और थोड़ा थोड़ा मिक्स आप निकालते जाइए और बाकी को आप थाली से कवर कर कर रखिए ताकि ये ठंडा नहीं हो। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं इनके रोल को कट कर रही हूँ। तो लगभग दो दो इंच के ये रोल हैं। आप अपने मनपसंद साइज़ में इन्हें कट कर सकते हो, लेकिन मैं तो इसे इस तरह से कट कर रही हूँ जिस तरह से मार्केट में मिलते हैं ना, पैकेट में जो मिठाई आती है, बस उसी तरह से मैं इसे शेप दे रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इन रोल को कट कर लिया है। आप देख सकते हो ना कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो अब बारी है इसे डेकोरेट करने की। तो आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स के कतरन भी इसके ऊपर लगा सकते हो, बादाम या पिस्ता जैसा भी आप चाहो। तो मैं तो यहाँ पर सिल्वर वर्क लगा रही हूँ ताकि ये बिल्कुल मार्केट की तरह लगे।
तो बस यही मिठाइयाँ मार्केट में बहुत ही महंगे दामों पर मिलती हैं और त्यौहार के टाइम पे वैसे भी मावा बहुत ही मिलावटी आता है, तो आप बिना मावे से घर पर ये शानदार मिठाई बनाकर तैयार कीजिए। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए और अगर रेसिपी पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।